भोजपुरी के ऐसे कई हीरो हैं जिन्होंने दो शादियां की हैं। उनमें सबसे ऊपर नाम मनोज तिवारी का आता है। मनोज तिवारी अपनी पत्नी रानी को डिवोर्स दे चुके थे और फिर उन्होंने सुरभि तिवारी से शादी कर ली और अब इनका एक खुशहाल परिवार है। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे पावर स्टार पवन सिंह की। तो इनकी पहली पत्नी ने इन्हीं के घर में आत्महत्या कर ली थी। उसके बाद उन्होंने ज्योति सिंह से शादी की। लेकिन अगर इनकी पहली पत्नी नीलम को माना जाए तो उससे पहले भी ये कहा जाता है कि रीना रानी से पवन सिंह ने गुपचुप शादी की थी और किसी को बताए बगैर इन दोनों ने महज चार महीने की अपनी इस शादी को तोड़कर डिवोर्स भी ले लिया। खैर, इसे अभी लोग अफवाह ही मानते हैं। अब आगे बढ़ते हैं यश मिश्रा की तरफ। यश मिश्रा ने एक्ट्रेस अंजना सिंह से शादी की थी। अंजना सिंह के साथ इनकी शादी लगभग दो साल ही टिकी और उसके बाद इन्होंने अंजना से डिवोर्स लेकर निधि झा से शादी कर ली और आजकल ये दोनों एक प्यारे से क्यूट कपल हैं भोजपुरी के। अब बात उन स्टार की जिनके लिए ये कहा जाता है कि ये दोनों भी शादीशुदा हैं, लेकिन गुपचुप तरीके से। इसमें दिनेश लाल यादव निरहुआ और आम्रपाली का नाम भी सबसे ऊपर आता है। कहा जाता है दिनेश लाल यादव निरहुआ ने आम्रपाली से गुपचुप शादी कर ली है और ये दोनों एक साथ मुंबई के एक पौश इलाके में रहते हैं। दिनेश लाल यादव निरहुआ जब भी मुंबई आते हैं वो आम्रपाली के साथ उनके फ्लैट में ही रहते हैं। आगे ये भी आपको बता दें कि इस बात की हम पुष्टि भी नहीं करते। वैसे भी दिनेश लाल यादव निरहुआ पहले से शादीशुदा है, ये दो बच्चों के पिता हैं और इनकी लाइफ में आम्रपाली एक खास जगह रखती है। तो कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलिए।